ABP News आपको रखे आगे कश्मीर में सुरक्षा बलो ने एक सुरंग का पता लगया है सांबा सेक्टर में इंटरनेशनल बॉर्डर पर मौझूद ये सुरंग बॉर्डर सीक्योलिटी फोस को मिली है शक है कि इस सुरंग का आतंगवादी इस्तिमाल कर सकते हैं और खास तौर पर सुरंग कठवा के हिरानगर सेक्टर में मौझूद है इसलिए ये पूरा का पूरा इलाका बेयाधी सम्वेदन शील माना जाता है अंतराश्ट्रे सीमा से सटा हुआ ये पाकिस्तानी सुरंग का भंडा फोड सुरक्षा बलो ने किया है जम्मू के कठवा सेक्टर से बड़ी खबर है एक बड़ी साज़श का परदा फाश हुआ है कठिया के बोबिया इलाके में पाकिस्तानी सुरंग मिलने के बाद अजय बाचलो हमारी समपात आता हमारी सांच उड़ गया अजय पिछले साल नवंबर में BASF को 150 मीटर लंबी सुरंग मिली थी कह सकते हैं उसके बाद ये दूसरी बड़ी काम्यावी जी बहुत बड़ी काम्यावी है कुमकुम और काम्यावी इसके भी है आतंग वादी बेजने की फिराक में था और इन आतंग वादी उनका जो टारगेट था जम्मु में जो सुरक्षा के ठिकाने हैं सुरक्षा के जो एहम ठिकाने हैं सुरक्षा बलों के नमवर बहुत है बलकि पाकिस्तान लगातार इस फिराक में भी था कि अंतरराश्च्री सीमा से इन आतंग क्यूं को बेज़ कर रखिया दूसरे वाहनों के जरीए कश्मीर बेचा जाए लेकिन ऐसा हो नहीं पाया आजाए क्योंकि हमारे सुरक्षा बल मुस्तैदी से वहाँ पर मौजूद है बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए हम इसे सेना की बड़ी काम्याबी इसी विए भी कह रहे हैं क्योंकि परसो भी सुरक्षा बलोने आतंक के ठीकाने का पता लगाया था जमी के भीतर भारी मात्रां में हतियार चुपाए गए थे अन्टरग्राउंड ठीकाने पर हमारी यह रिपोर्ट जमीन में बने छोटे से गड़े से निकलते इस जवान को देखकर इस बार का अंदाजा लगाना मुश्किल है कि इसके नीचे कितनी गहरी सुरंग है और फिर सुरंग के बाद एक पहखाना है आईए हम आपको दिखाते हैं आतंग का ये खूफिया रास्ता नीले रंग की दो दिवारों के बीच से गुजरता संकरा सा रास्ता जिसमें एक बार में एक शक्सी घुच सकता है इस संकरे रास्ते से आगे बढ़ने पर धीरे-धीरे तस्वीरा और सापोंने लगती है ये संक्रा रास्ता जहां खत्म होता है वहां अंदर एक छोटा सा कमरा बना है जिसमें लकड़ी के भट्टे और चादरे नजर आती है ये वही जगा है जिसका इस्तमाल आतंकी सोने के लिए करते हैं तीनों तरफ से सीमेंट की दिवारे और चट बनी हुई है ताकि सोते वक्त मुट्टी ना किरे और ये देखे यहां सांस लेने के लिए दो पाइप लगी हुई है आईए आपको गुफह का दूसरा रास्तव दिखाते हैं जिसका इस्तमाल आतंकी बाहर निकलने के लिए करते हैं वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे सुरक्षा बल का जवान रसी के सहारे बाहर निकल कर दिखा रहा है। आतंकियों का ये अंडर ग्राउंड ठिकाना अवंती पुरा के चहरा गाउं का है। रहाईशी इलाके में आतंकियों के इस ठिकाने का पतर अगाना आसान नहीं था। सुरक्षा बलो को चंदहरा गाउं में आतंकियों के छिपे होने की सूचना मिली थी। जब सुरक्षा बलो ने उनके ठीकानों पर छापे मारे तो हैरान कर देने वाली तस्वीरे सामने आई CRPF के जवानों ने जब इस जगह के तलाशी ली तो यहां से AK-47 के 6 कार्टूज बरामत हुए इस पूरे मामले में आतंक्यों की मदद करने के आरोप में पुलिस ने आदिल एहमद शाहन नाम के शक्स को गिरिफ्तार किया है और उससे पूछताच कर रही है अज़ बरामत हुए